Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो देखिए, daily current affairs के आज के इस वीडियो में हम 28 अप्रैल के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को एक एक करके यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए तो आप crazy gk trick का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और इसके अलावा आपको crazy gk trick के एप्लीकेशन पर भी इसकी PDF free of cost available हैं, तो वहां पर जाकर आप इसकी पीडीएफ को कलेक्ट कर सकते हैं। आइए 28 अप्रैल का पहला Current Affairs यहाँ पर देख लेते हैं। The heritage foundation के द्वारा जारी की गई 29वीं आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो देखिए, 29 इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स की अगर हम बात करें तो ये सूचकांक हर साल the heritage foundation के द्वारा जारी किया जाता है, जो कि एक अमेरिकी संस्थान है। 2023 में इस सूचकांक में 176 देशों की रैंकिंग में भारत को 131वां स्थान दिया गया है। अमेरिकी शोध संस्थान the heritage foundation के द्वारा जारी की गई 29वीं आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में 176 देशों में भारत को 131वां स्थान प्राप्त हुआ है। अब देखिए, ये जो इंडेक्स है फ्रेंड्स, ये विश्व के विभिन्न देशों में दी गई आर्थिक स्वतंत्रताओं का तुलनात्मक अध्ययन करता है और इसके आधार पर सभी देशों को इस इंडेक्स में रैंकिंग दी जाती है। जैसे किस देश के नागरिक के पास सबसे ज्यादा इकोनॉमिक फ्रीडम है, वो व्यापार करने के लिए स्वतंत्र हैं, अपने डिसीजन लेने के लिए स्वतंत्र है। इसके अलावा गवर्नमेंट का हस्तक्षेप भी सबसे कम होना चाहिए। इस आधार पर इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स तैयार किया जाता है। पहली बार इस इंडेक्स को 1995 में जारी किया गया था और अब 2023 में इस इंडेक्स में 176 देशों की सूची में पहले नंबर पर सिंगापुर का नाम आता है, दूसरे नंबर पर स्विट्जरलैंड है और तीसरे नंबर पर इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में आयरलैंड का नाम आता है। भारत 176 देशों की सूची में 131वें नंबर पर है। अब अगर हम बात करें कि ऐसा देश जहां पर इकोनॉमिक फ्रीडम सबसे कम है वो कौन सा है, तो वो है एशिया का देश नॉर्थ कोरिया, जो कि इस इंडेक्स में सबसे लास्ट पायदान पर आता है। मतलब इसकी रैंकिंग 176वीं है। इस इंडेक्स में पहले स्थान पर सिंगापुर और भारत 131वें स्थान पर है। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, नैस्कॉम का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो नैस्कॉम को देखिए national association of software and services companies के नाम से जाना जाता है। हाल ही में अनंत माहेश्वरी को इसका नया अध्यक्ष बनाया गया है। अनंत माहेश्वरी कृष्णम रामानुजन के स्थान पर अब नैस्कॉम के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, जो कि 2023-24 के लिए इस पद पर चुने गए हैं। अब अनंत माहेश्वरी एक्चुअल में कौन है? तो देखिए, ये वर्तमान में माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के अध्यक्ष हैं, जिन्हें नैस्कॉम का भी अध्यक्ष बनाया गया है। और इसके अलावा राजेश नाम्बियार को नैस्कॉम का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है।
नैसकॉम देखिए एक गैर लाभकारी औद्योगिक संघ है फ्रेंड्स, जो कि भारत में IT उद्योग के लिए एक सर्वोच्च संस्था है। इसकी स्थापना 1988 में की गई थी और इसका मुख्यालय नोएडा में स्थित है। अनंत माहेश्वरी वर्तमान में नैसकॉम के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। ओके, तो देखिए Current Affairs के आपको दो क्वेश्चन यहाँ पर मैंने बताए हैं, आपको दोनों इजीली समझ में आ गए होंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको डेली क्विज जो कि हमारे crazy GK trick application पर कंडक्ट होती है उसकी ऑल इंडिया रैंकिंग बता देता हूँ। तो देखिए 26 अप्रैल की क्विज की ऑल इंडिया रैंकिंग की अगर हम बात करें तो टॉप फाइव रैंकर पहले नंबर पर है हरीश कुमार, सेकंड पर है अंजू लता वर्मा, थर्ड पर अनीता पॉल का नाम है, फोर्थ पर कुमारी रितु है और इस क्विज में फिफ्थ नंबर पर विशाल का नाम है। तो आप सभी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। इसी तरह आप crazy gk trick के एप्लीकेशन पर डेली क्विज लगा सकते हैं। जो भी ऑल इंडिया टॉप फाइव रैंकर होंगे उनके बारे में यहाँ पर मैं आपको रोज daily current affairs में बताऊंगा। तो बिना देर किए crazy GK trick application download कर लीजिए और क्विज को लगाना शुरू कीजिए। आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। स्वागत पहल का संबंध किस राज्य से है? तो स्वागत पहल का संबंध भारत के गुजरात राज्य से है। अब देखिए स्वागत के फुल फॉर्म की बात करें तो state wide attention on grievances by application of technology, इसे ही शॉर्ट में स्वागत पहल के नाम से जाना जाता है। ये योजना गुजरात राज्य में देखिए 2003 में शुरू की गई थी और अब 2023 में इसके 20 साल पूरे हो गए हैं और 20 साल सफलतापूर्वक पूरे होने पर गुजरात सरकार के द्वारा इसके उपलक्ष्य में स्वागत सप्ताह मनाया गया है। देखिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 अप्रैल को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस कार्यक्रम में भाग लिया था। अब क्वेश्चन आता है कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? तो देखिए टेक्नोलॉजी का उपयोग करके नागरिकों की दिन प्रतिदिन की शिकायतों को त्वरित, कुशल और समयबद्ध तरीके से हल करना इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है। इस कार्यक्रम को गुजरात में स्वागत पहल के नाम से जाना जाता है, जिसके हाल ही में 20 साल कंप्लीट हुए हैं। दुनिया की पहली लिक्विड नैनो डीएपी का विकास किसके द्वारा किया गया है? तो देखिए दुनिया की पहली लिक्विड नैनो डीएपी का विकास Indian farmer fertiliser cooperative limited, जिसे इफ्को के नाम से जाना जाता है, इसके द्वारा किया गया है। देखिए भारत के होम मिनिस्टर अमित शाह ने बुधवार को दुनिया की पहली लिक्विड नैनो डीएपी को लॉन्च किया, जिसका विकास इफ्को के द्वारा किया गया है। अब देखिए बात करते हैं कि लिक्विड नैनो डीएपी एक्चुअल में है क्या। तो देखिए यह एक खास तरह का फर्टिलाइजर है जिसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस पाया जाता है। नैनो डीएपी की बात करें तो यह इस तरह की दूसरी खाद है। नैनो यूरिया इस सीरीज की सबसे पहली खाद थी जिसे देखिए 2021 में इफ्को के द्वारा ही लॉन्च किया गया था। तो दुनिया की पहली लिक्विड नैनो डीएपी का विकास Indian farmer fertiliser cooperative limited के द्वारा किया गया है।
Collective spirit concrete action Mann Ki Baat and its influence on India पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए, ये जो पुस्तक है ये शशि शेखर वेमपति के द्वारा लिखी गई है। आंसर बी हो जाएगा। देखिए, भारत के वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने हाल ही में नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय सम्मेलन मन की बात एट the rate hundred में इस पुस्तक का हाल ही में विमोचन किया है। अब ये जो सम्मेलन है मन की बात एट द रेट हंड्रेड, ये सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया गया है। इस पुस्तक को शशि शेखर वेमपति ने लिखा है। देखिए, शशि शेखर की इस बुक में बताया गया है कि प्रधानमंत्री के मन की बात कार्यक्रम का देश पर और युवाओं पर क्या इम्पैक्ट हुआ है। हाल ही में भारत के वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ के द्वारा इस पुस्तक का विमोचन किया गया। लिखी किसने है? तो ये शशि शेखर वेमपति ने लिखी है। अब देखिए, इस बुक के अलावा कुछ और बुक्स की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं जो कि काफी न्यूज में है। सबसे पहले देखिए Bipin the man behind the uniform, जो कि विपिन रावत के जीवन पर आधारित है, इसे रचना रावत ने लिखा है। इसके अलावा women and man in India 2022 Rao Inderjit Singh की बुक है। अनुराग बेहर के द्वारा a matter of the heart education in India नाम की पुस्तक लिखी गई है। शशि थरूर के द्वारा अंबेडकर अ लाइफ नाम की पुस्तक लिखी गई है। और सबसे लास्ट मिशेल ओबामा की पुस्तक है the light we carry overcoming in uncertain time, ये बुक है मिशेल ओबामा की। तो इन सभी बुक्स को याद रखिएगा, एग्जाम में पूछी जा सकती है। इसके बाद देखिए one earth one health advantage health care India 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो देखिए one earth one health advantage health care India 2023 कार्यक्रम का आयोजन हाल ही में नई दिल्ली में किया गया है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 26 अप्रैल को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नई दिल्ली में sixth one earth one health advantage health care India 2023 का उद्घाटन किया है। देखिए, इस सम्मेलन में पूरी दुनिया के जितने भी हेल्थ मिनिस्टर हैं, इसके अलावा पश्चिमी एशिया, सार्क, आसियान या अफ्रीकी क्षेत्रों के अलग-अलग प्रतिनिधियों ने भाग लिया है। अब अगर हम बात करें कि इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या है, तो देखिए इसका मेन मोटिव पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करना और स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र के उद्योगों के विभिन्न हितधारकों के बीच में वैश्विक सहयोग और साझेदारी को विकसित करना है। तो इसके लिए one earth one health advantage health care India 2023 कार्यक्रम का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है।
भारत का पहला गांव माणा गांव किस राज्य में स्थित है? तो भारत का पहला गांव माणा भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। यह भारत के उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले में स्थित है, जो कि भारत का पहला गांव बन गया है। इसके पहले तक देखिए माणा गांव को भारत के आखिरी गांव के रूप में जाना जाता था और अब इसका नाम आखिरी गांव से चेंज करके भारत का प्रथम गांव कर दिया गया है। इस गांव से 24 किलोमीटर दूर देखिए भारत और चीन की सीमा स्थित है। देखिए माना गांव समुद्र तल से 3219 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और ये गांव सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। भारत के अंतिम गांव से भारत का पहला गांव इसका जो नाम बदला गया है ये वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के तहत बदला गया है। इस प्रोग्राम के तहत चीन के सीमावर्ती जितने भी गांव हैं उनका विकास भारत सरकार का मुख्य उद्देश्य है। 27 अप्रैल के करंट अफेयर में हमने इसको डिटेल में डिस्कस किया था। तो माणा गांव भारत के उत्तराखंड राज्य में भारत चीन बॉर्डर पर स्थित है, जो कि भारत का पहला गांव है। दुनिया का दूसरा सबसे गहरा ब्लू होल किस महासागर में स्थित है? दुनिया का दूसरा सबसे गहरा ब्लू होल अटलांटिक महासागर में खोजा गया है। ये ब्लू होल देखिए मेक्सिको में युकाटन प्रायद्वीप में स्थित चेतुमल खाड़ी के निकट खोजा गया है, जो कि अटलांटिक महासागर में स्थित है। इसकी टोटल गहराई लगभग 900 फीट है। इस ब्लू होल को तामजा या गहरे पानी के नाम से जाना जाता है। अब अगर हम दुनिया के सबसे गहरे ब्लू होल की बात करें तो यह दक्षिण चीन सागर में स्थित है, जिसका नाम ड्रैगन होल है। इसे 2016 में खोजा गया था और इसकी टोटल गहराई 980 फीट है। तो सबसे गहरा ब्लू होल 980 फीट गहरा है और अब दूसरा खोजा गया है मेक्सिको की खाड़ी के निकट, जो कि लगभग 900 फीट गहरा है। अब देखिए आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ब्लू होल एक्चुअल में होता क्या है। तो देखिए ब्लू होल जो है ये एक समुद्री गुफा या सिंक होल होता है समुद्र में, जो कि सतह की तरफ से खुला हुआ होता है। ई श्रम पोर्टल किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो बहुत ही ईजी है, नाम से ही समझ में आ जाएगा कि ई श्रम पोर्टल जो है ये श्रम और रोजगार मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। आंसर भी हो जाएगा। भारत के केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव के द्वारा इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है। इस पोर्टल के माध्यम से देखिए असंगठित कामगारों का एक डेटाबेस तैयार किया जाएगा, जिसके आधार पर कामगारों को विभिन्न सामाजिक कल्याण और सुरक्षा योजनाओं का लाभ दिया जा सकेगा। तो ई श्रम पोर्टल श्रम और रोजगार मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके बाद आज के Current Affairs का लास्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में किस मिनी रत्न कंपनी को नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है? हाल ही में देखिए रेल विकास निगम लिमिटेड को मिनी रत्न से नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। तो आंसर ए हो जाएगा।
रेल विकास निगम लिमिटेड, जिसे आरवीएनएल के नाम से जाना जाता है, इसको मिनी रत्न की श्रेणी से नवरत्न कंपनी बना दिया गया है। अब ये जो कंपनी है, मतलब रेल विकास निगम लिमिटेड जो है, ये रेलवे मिनिस्ट्री के तहत आती है और अब यह देश की तेरहवीं नवरत्न कंपनी बन गई है। देखिए, नवरत्न सार्वजनिक उपक्रमों का एक विशिष्ट वर्ग होता है जिसमें गवर्नमेंट देखिए ऐसी सरकारी कंपनियों को शामिल करती है जिनमें ग्लोबल कंपनी होने की संभावनाएं होती है। सरकार ने देखिए कंपनियों के लिए नवरत्न योजना जो है इसका शुभारंभ 1997 में किया था। वर्तमान में देश में 13 नवरत्न कंपनियां हैं। हम जल्दी से इनके नाम देख लेते हैं। तो देखिए, Hindustan aeronautical limited, Bharat electronics limited, national aluminium company, NLC India limited, engineer India limited, oil India limited, Rashtriya Ispat Nigam limited, container corporation India limited, Mahanagar Nigam India limited, national building construction corporation जिसे एनबीसीसी के नाम से जाना जाता है, नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और बारहवीं थी शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। और अब तेरहवें नंबर की महारत्न कंपनी रेल विकास निगम लिमिटेड मतलब आरवीएनएल को बनाया गया है। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने Current Affairs के टॉप टेन क्वेश्चन को डिस्कस किया है। अब हम फैक्ट शीट में कुछ और Current Affairs के फैक्ट देख लेते हैं। तो पहला फैक्ट देखिए, श्रीकांत एम भांडीवाड़ को कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इसके अलावा उत्तराखंड सरकार में मंत्री श्री चंदन रामदास का हाल ही में निधन हो गया है। इसके बाद देखिए, अक्टूबर 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोवा में नेशनल गेम्स का उद्घाटन करने वाले हैं। लास्ट देखिए, राष्ट्र क्वांटम मिशन के लिए केंद्र सरकार ने 6003 करोड़ रुपए हाल ही में मंजूर किए हैं। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 28 अप्रैल के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को क्वेश्चन वाइज और फैक्ट वाइज डिस्कस कर लिया है। अब हम लास्ट डे का रिवीजन कर लेते हैं, मतलब 27 अप्रैल को जो Current Affairs हमने डिस्कस किया था उसको हम यहाँ पर एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहला देखिए, हाल ही में प्रकाश सिंह बादल का निधन हो गया, यह किस राज्य के मुख्यमंत्री रहे हैं? तो प्रकाश सिंह बादल, जिनका हाल ही में निधन हुआ है, पंजाब राज्य के 5 बार मुख्यमंत्री रहे थे। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे कब मनाया जाता है? तो पूरे विश्व में वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे 26 अप्रैल को मनाया जाता है। सिपरी रिपोर्ट 2022 के अनुसार सैन्य खर्च के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो सिपरी रिपोर्ट 2022 के अनुसार सैन्य खर्च के मामले में भारत विश्व में चौथे स्थान पर आता है।
ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से हाल ही में भारत के उद्योगपति रतन टाटा को सम्मानित किया गया है। इसके अलावा वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम कहाँ चलाया जा रहा है? तो ये चीन के सीमावर्ती भारतीय ग्रामों में चलाया जा रहा है। हाल ही में किस राज्य के माना मदुरई मिट्टी के बर्तनों को जीआई टैग दिया गया है? तो माना मदुरई मिट्टी के बर्तन जिन्हें हाल ही में जीआई टैग दिया गया है, ये भारत के तमिलनाडु के मिट्टी के बर्तन हैं। आईआईटी मद्रास किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा? तो आईआईटी मद्रास के द्वारा अपना पहला इंटरनेशनल परिसर अफ्रीका के देश तंजानिया में स्थापित किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा दमन और दीव में नमोपत देव का सी फ्रंट राष्ट्र को समर्पित किया गया है। इसके बाद आगे आते हैं, फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 का खिताब ओडिशा की टीम ने जीता है। और इसके बाद सबसे लास्ट 2023 में कितने व्यक्तियों को गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार या ग्रीन ऑस्कर से सम्मानित किया गया? तो 2023 में कुल 6 लोगों को गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार या ग्रीन ऑस्कर से सम्मानित किया गया है। ओके, तो यहाँ पर हमने 27 अप्रैल के सभी Current Affairs को रिवाइज किया। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपने ये सेशन ध्यान से सुना होगा तो इस क्वेश्चन का जवाब आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में दे पाएंगे। क्वेश्चन देखिए, भारत का पहला गांव माणा गांव किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कल फिर मुलाकात करते हैं 29 अप्रैल के Current Affairs के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।